लोग जानना चाहते हैं कि राजा साहब का क्या आ, इस बार रुख है,
नहीं, लोग जान चुके हैं हमारा जो रुख है।
लेकिन जो सीटिंग सांसद,
कोई कोई किसी को कोई भ्रम नहीं है, हमारा जो रुख है सब लोग जान चुके हैं। बड़े अच्छे से मतदान हो रहा है, शांतिपूर्ण ढंग से हो रहा है। और आप लोग का भी आभार कि आप आए यहाँ पे।
लेकिन राजा साहब हवा का रुख तो राजा साहब ही बताएंगे, खासतौर से यहाँ का।
नहीं, हमने हमने कहा ना कि जनसत्ता दल के सभी कार्यकर्ता, सभी समर्थक, उनसे हमने कहा कि आपकी जहाँ इच्छा हो वहाँ मतदान करें।
लेकिन जो अभी रुख है राजा साहब, आपने जो आकलन किया है, आ, क्या रुख है इस समय में हवा का?
जी, हमको लगता है सिटिंग एम पी के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है।
एक जो बयान आई थी Anupriya Patel ने, खास तौर से जो बयान दिया था राजा और राज, रजवाड़ों को टारगेट किया था उन्होंने, क्या कहना है आपका उस बयान को लेकर के?
जी, देखिए, रजवाड़े तो सात आठ दशक हुए समाप्त हो गए और सात आठ दशक के लगभग से भारत में लोकतंत्र है। अब उनको क्या कुंठा है हम नहीं समझ पाए इस चीज़ को। और वो जो भी उस बयान को सुन रहा है वो ये कह रहा है कि अनावश्यक बयान। और अच्छा, दूसरी बात, हम यहाँ से चुनाव भी नहीं लड़ रहे हैं, हमारा दल भी नहीं लड़ रहा है, तो अगर उनको कोई बयान देना ही था तो सामने जो दल उनके मैदान में है उसके प्रत्याशी या उस दल के विषय में कहना चाहिए था। दूसरी बात, E V M से राजा नहीं पैदा होता है, E V M से जनप्रतिनिधि पैदा होता है। जनप्रतिनिधि का जन्म होता है और उसकी आयु, उसकी अवस्था पाँच वर्ष की होती है। पाँच वर्ष बाद जनता जनार्दन ये तय करती है कि इसको जीवन दान, पुनर्जन्म, पुनर्जीवन देना है या नहीं। तो इस लोकतंत्र में अब राजा नहीं पैदा होते हैं, न तो रानी की कोख से और न ही E V M की मशीन से।
राजा साहब, एक आखिरी सवाल है, एक जनप्रतिनिधि के तौर पर, एक वोटर के तौर पर, एक भारत के नागरिक के तौर पर, आप इस समय में चूंकि अभी चार घंटे का समय और बाकी है, क्या अपील करना चाहेंगे जो आपके समर्थक हैं,
जी, हमने अपील करी है और उसका असर भी हो रहा है, सब लोग आकर के मतदान करें।
किस मुद्दे पर लोगों को मतदान करना चाहिए आज? अगर आज?
सब अपने स्वेच्छा से, अब सब विवेकवान लोग हैं, सब अपने स्वेच्छा से मतदान कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।